जानता हूँ वो हुनर की खूब पहचान रखते हैं छुपा कर अपने दिल में मुझे मेरी जान रखते हैं जानता हूँ वो हुनर की खूब पहचान रखते हैं छुपा कर अपने दिल में मुझे मेरी जान रखते हैं और पागल हो जाए जिसे देखकर पत्थर दिल भी और पागल हो जाए जिसे देखकर पत्थर दिल भी ऐसी नसीली नजर मादक अदा और मोहक मुसकान रखते हैं जा वो होनर की खुब पहचाना है और सिक्षाब बाग में बड़ा वाउ के पदपर कारगरत भी है तो हम स्वागत करते हैं विनंदन करते हैं सुंद्रम गांधी जी का नमस्तार सुंद्रम गांधी जी सर सबसे पहले तो मैं जानना चाहूंगा कि इस फिल्म के छेत्र में आपका आबागमन कैसे हुआ ये कठीन मार्ग आपने कैसे चुना एक रोवान्चक पहलू है और ये सब एक संजोग है अचानक से हो गया जो ऐसा था कि बात कि मैं लिखता था आर्टिकल वगारा ख़वारों में छपता था मेरा आर्टिकल तो मैं उसमें मैं टॉसिप में रहता था और उसी में उलाओ में एक मेरे साथी तो नहीं थे वो साथी बादें बने भोला वसंत सर करके एक रहते थे जो की थेटर वगार से जूरे हुए थे वो मेरा आर्टिकल पर है उनको अच्छा लगा वरस वो अचानक से मेरे घर पर पहुंच गए परपोज़ा भी उन्हें डाला कि आप एक नाटक लिखिये और उन्हें विषय दिया मुझको मैंने सुचा कि चलो आर्टिकल बग्ज़ा तो लिखते हैं ये नाटक भी लिख कर देखते हैं कैसा रहता है नाटक मैंने लिखा, उनको बहुत पसंद आया नाटक, नाटक का सिर सकता है, यह चक्र चलता रहेगा, और मैंने जब लिख दिया, पूरा त्यारी हो गई, उसके रिहरसल सुरू हुआ जुगली हौल में ही, और कल्यान केंद में रिहरसल होता था उसमें, रिहरसल सुरू हु जो से मुख हुए का करने वाले थे, आजए विजय का रॉल करने वाले थे, वो खिसक लिए, पता नहीं किस कारण से खिसक लिए, मैं समझ नहीं पाया, वो सारी उनिक परिसान होगे, अब दो दिन बाद उसको सूट होना है जुगली हौल में, और अचानक से चले जाना मु कर सकते हैं, जितने भी लोग थे यूनिट में, सब वो ने सरेंडर कर दिया था, जो कि सारा डायलोग बहुत सारा मेल रॉल था विजय का, तो मैंने कहा भुला बसंद सर से कि ऐसा है सर, मुझे ही आजमा ले, मैं तो डायलोग बगेरा लिखा हूँ और मुझे एक-एक डाय करता है, चुकि आपने हमको उफर नहीं कि हमको हिमत नहीं हो रही थी काने का, देख लिए अब तो कोई मिखल भी है, मैं कर सकता हूँ इसको, उन्होंने ठीक है, दो दिन, मतलब 10-6 वज़े तक हम लो लगातार सुटिंग करते रहें, और उसके बाद जब हमने परफॉर्म सुरू हुई और उसके बाद से हम लोगों का जुगल बंदी हो गया, और उन्हों के सहोग से मारदरसंद से में आगे बढ़ता चला है, सर, कहा गया है कि गुरू बिन ज्यान कहा, आप फिल्म के छेतर में अपने गुरू, अपने मांग दसक, जाकाले कि सब कुछ सिखाने किन को देखते हैं? पर एक दिन का सुटिंग बचार होगा है, हलमेट पर अधारी रच्छक है, सब में हम लोग साथ ही निमाता, निरेज तक वो रहते हैं, निमाता हमारे पापा विश्नात पॉद्दार से कि विश्नात पॉद्दार रहते हैं, आप कभी भी है, गोपाल दस निरेज की एक पं का कोई बनने का ये कहां से सुगात है, ख़ायमं की बर्किरिया है सर, मैं बच्पन में 6th क्लास में था, तब से ही मैं कभी तर लिखता हूं, और कभी जो है, सो मैं मानता हूं, कि जो प्रिभ में पढदे हैं, वह सायर बनते हैं, जो असफन होते हैं, वह बहुत बहान सायर तो वहीं से मेरी परकेडिया शुरूए इस सिक्स क्लास में पढ़ता था मैं और हमेशा ये इच्छा रहा कि लोग हमको पैचान है, लोग हमको जान है, मैं फ्रंट पे दुख हूँ, तो उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा गुन होना चाहिए था, मैंने कोशिस किया, हिंदी मिस कविता के छेत्र में, सर, किसी संस्था का योगदान बहुत बड़ा होता है, क्योंकि आपको वह बढ़ाने में एक बड़ी भूमी का मिलती है, तो क्या कभी ऐसी संस्था के साथ आपका जुड़ा हुआ है? प्रारम में मैं व्यवु सरय में प्रगरतिसी लेखक संग से जुरा हुआ था, अनंद्रामन सर्थ है और उसके बाद राजंदरा राजंद सर्थ है, वो लोग मेरी कविता को जब एक स्टेज पर सुने थे, मुझे इस लाइन में कविता के छेत्र में मैं जिन्हें अपना ह नहीं मिला, फिर उनने मौका दिया, और लगातार उनने मौका दिया, बहुत सपोर्ट मेरा किया, सिखर सावंसर, उसके बाद मैं आगे बढ़ता चला गिया, प्रगतिसी लेखक संग में सदस के रूप में जुरा रहा, फिर कारवा बढ़ता गिया, उसके बाद बेगु सर हबता तक है, जूर सकता है, उन्होंने मुझे ओफर किया कि जिला मीडिया परभारी आपको बनाना चाहते हैं, मैंने खेल खेल में ही लिया, कि चलो देखते हैं, इसमें प्रगतिसी लेखक संसी जुरे हुए है, मैंने उनको कहा कि मैं इन से जुरा हुआ, उनको अबच्श बहुत सपोर्ट करते हैं, ना सिर्फ नोंने जोरा जिला मीडिया परवाई से अपने संगठन में मुझे महत्पुन हुई का देते चले गया, मनसंचालन के छेतर में ही मुझे उन्हों नहीं लाया, विश्वास उनका इतना है कि नहीं गांधी सुंद्रम कर लेगा ये चीज, बच्वारा में एक प्रोडाम होना था, बड़े-बड़े कभी आये थे बाहर से, मनसंचालन की बात हुई, परफुल सर किसी कारण से नहीं जा सके, परभाकर सर थे हमारे अध्यस जो है, उन्होंने अनलाजी से कंटेक्ट किया कि परफुल सर नहीं आपा रहा है, कौन हमारा समारो रहा बहुत यादगार रहा है, सर, कवीता के छेतर में क्या-क्या उपलब्धियां अभी तक आपकी रही है, उपलब्धियां ऐसी कुछने, कोई किताब मैं परकासित नहीं करवा पाया हूँ, और पहले पापा किता परकासित करवाओंगा, फिर अपना किता प तो फिर हम इस बारतालाब को आगे बढ़ाएंगे, सर, चार पंक्तियां मैंने कल ही आपके केवी स्टूडियों के लिए लिए लिखा है, जब मुझे फोन आया डॉक्टर रोसन सर का आपका केवी स्टूडियों में आपका इंटेव्यू साच्छातकार होना लेना चाहता ह फिर नहीं, ये तो अच्छी परंपरा है, सर ने बहुत अच्छा काम सुरू किया है, तो मैंने चार पंक्तियां जो लिखा है, वो मैं इस रखता हूँ आपके सामने अंध्यरे रास्ते में जो रोसनी के दीप जलाया है न तुमने, इसे कभी भी अपने दिल से तुम बुझने मत देना, कई चेहरे खरे हैं तुम्हारे इंतिजार में होकर बेकरार सुन लो, उनके गुम्णाम पते पर तुम अपना प्यारा सा खत देना, ये मैंने कल ही लिखा है कि के भी इस्टूडियों को समपित करता हूँ ये पंक्तिया, और सर एक दो फेमस पंक्ती आपकी हो जाती, वो भी अच्छा लगता, और फिर हम इस वारताला आपको आगी बढ़ाएं, फेमस पंक्ती, मैं चार पंक्तियां कहता हूँ, कभियों में कुमार विश्वास, कभियों में कुमार विश्वास, हीरो में स्थारुख खान हूँ मैं, वेगु सराई शान है मेरा वेगु सराई का दिल धर करना विशान हूँ मैं, जब मैं चलता हूँ तो रुकता नहीं, बाधाओं के आगे मैं कभी जुगता नहीं हूँ और लोग तूट जाते हैं लोग तूट जाते हैं मुझे तोरने की कोशिस में मैं वस्य हूँ जो कभी तूटता नहीं हूँ मैं सुर्ज हूँ उगता हुआ कुछ अलग दिखता हुआ मैं सुर्ज होगता हूँ सर आप सुड़िय की बात हुई तो वेगु स्राइ की सुंधी मिट्टी दिनकर से प्रफुलित है तो कहीना कहीं दिनकर बनने की ख्वाईस हर किसी कभी में हर किसी सैड में है तो कहीना कभीयों के बीच ये घमासान विराता है ये है मैंने देखा है उस राय में दिनकर को लेके बहुत लोग चाहते हैं कि सभी जितने कभी हैं युवा हो या वरिष्ट हो सारे लोग समझते कि मैं ही दिनकर हूँ मुझे लोग दिनकर प्रुकारे और लाइन लगा हुआ है आज के दिनकर, कल के दिनकर, भविस्त के दिनकर, मतलब आप दिनकर को आदर्स बान सकते हैं, दिनकर तो स्थारे विश्व के आदर्स, लेकिन आप दिनकर ही हो जाएंगे, वहां तक बहुत मैनत करना पड़ता है, इसी तरह कि आपने जो पूछा, एक फेस्बूक के बहुत तो मैंने पंत्या लिखा, कि ये तो दिनकर बतलाएंगे कौन है उनकी छाया भी, और दिनकर दिनकर रटने वाला बहुत यहां पर आया भी, पर जिसको जनजन का प्यार मिले, वही आज का दिनकर है, जिसके साहित से संस्कार मिले, वही आज का दिनकर है, और वही आज का द पर प्रतिघात करे अरे नफरत चाहे जितना कर ले पर जूठा वाला प्यार नहों सर आप ना बुजुर्ग है ना पॉड कवी में है ना यूबा कवी में है आप उस उम्र की ढ़लान पे हैं जहां से एक पॉड कवी बना जाता तो सर प्रॉड कवी और यूबा कवी के बीच समनवे किस तरह से अस्थापित करना चाहिए आप इस छेत्र को कैसे देखते हैं समनवे अस्थापित करना साहित के छेत्र में कहावत आप जानते हैं कि दो मुर्खादी मिल जाएंगे तो बुद्धिमान आदमी का मिलना बहुत मुस्किल होता है फिर हमारा जो नेचर रहा है कभी लाइन का जो रहा है कि जब भी हम लोगों को मंच पे भेजा आता है तो एक पंक्ती जरूर कही जाती है कि यू आर दे बेस्ट आप ये समझें कि आप ही सर्वस्रेष्ट है और जब ये भावना मन में आजाती है टकराहाट उनी से सुरू होता है हलाकि मेरे मामले में क्या है कि सारे बरिष्ट कभियों का मुझे सही होग मिलता रहा है वे उस रहे कि इतने भी बरिष्ट कभी है शिखर सावन से मैंने सुरुवात किया परफूल सर है आनन्द मिस्रा करते रामा मुस्रा है और ये आपके आनन्द रहभन जी है ये आभी राना कुमार सिंग जी है तो इन सबों ने मुझे बहुत ही प्यार सने दिया है और अभी तक ये समस्या मेरे साथ नहीं आई है और मेरे जो नीचे वाले पाइधान पे हैं जिससे आप भी हमारे साथ मन संचारन करते हैं कविता पाट करते हैं और भी बहुत सारे जो हमारे नीचे के बंदे हैं उनका भी सने मुझे मिलता रहा है भाईया भाईया सुद्रम भाईया तो मैं अपना कर्म करता हूँ फल की चंता चूँद देता हूँ सर उस समय से जब से हम आपके साथ हैं आपके चेहड़े पे एक नसीली मुस्कान है इस मुस्कान का राज क्या है सर। जब मैं फिल्म कर रहा था वर्मा रंगस्या के सुटिंग कर रहा था तो उसकी दो पंक्तिया मैं रखता हूँ उसके पहले चार पंक्तिया रखता हूँ कि कहने वाले कहते हैं सब कहने वाले कहते हैं सब तस्वी बदल दो प्रोफाइल की पर मैं नहीं बदल सकता हूँ यारो प्रश्टाइल अपने स्माइल की और इसी से संदर में जूरा हुआ पर मन असे जब मेरे सुटिंग चल रहती जब उस रहे में ही सुटिंग हुआ है हमारे नीरदे सकते नीरजाद अब सी मैं तुम मेरा आदत रहा है अभी पत्ती में ही मुस्कुराते रहता हूँ कितना ही परिसानी कट नहीं आती है हसके उसका सामना करने कोशिश करता हूँ तो सुटिंग के बहुत बहुत परिसानी होती है खास कर तब आप ही प्रोडूसर भी हो पापा प्रोडूसर थे सारी जेमदारी मेरे उपर थी तो उन्होंने कहा कि आप कही परिसान नहीं दिखते हैं सवा लग की तो आपकी मुस्कान है भाई साथ उन्होंने एक परिसान कहा था कि आपकी मुस्कान सवा लग की है तब मैंने फिर लिखा कि सवा लग की तो मेरी मुस्कान है भाई साथ आग लगा दे मुए सर आप अपने से छोटे कवियों को क्या सुब कामनाएं देना चाहते हैं कविता बहुत कठिन कर्म है और छोटे कवियों इतने भी नवाउंतुग हमारे उभर है वेगुस्राइब के लिए ये गौरब की बात है चाहे बहुत सारे कवियों मनिस महुक है शत्याम भारती हैं, शत्याम कुमार आपके हैं या मदन मोहन जी हैं, मोदी जी हैं, आप निलेस जी हैं, आप खुद और सब लगातार महनत कर रहे हैं सबसे बड़ी बात हम लोग ने देखा है कि मेरे समय में उतना मन्च हमकों महिया नहीं होता था राष्ट्य कभी संगम के आने से वे गुस्राइन मन्च की कमी युवा कभियों के लिए नहीं रहे हमारा प्रगडाम हमेसा अभी तो लॉक्डाउन के बाश से कुछ अस्तगीत भी है नहीं तो महिना में दो प्रगडाम तो हम लोग करते ही थे और हम लोग युवा कभी को ज्यादा तरशी देते हैं मन्च मोहिया कराते हैं चाकि उन्हीं आत्मी स्वास बिक्षित हो सकते हैं और यह संदेश है कि मेहनत करें फल की चिंदा न करें और किसी से मन मुटाओ या रंजिस या क्या बोलते हैं पढ़ते होगी ताक भावन न रखें खुद निखाराते चला जाए सर किसी बड़ी जीमेदारी के लिए पड़िवार का सहयोग बहुत बड़ी है आप फिल्म अविनेता भी हैं सायर भी है और सरकारी विभाग में नौकडी भी है आपकी तो इस सब के पीछे पड़िवार की एक बड़ी भूमिका होती है तो आपको किस तरह से पड़िवार क मासिक प्रइलबदी पर ये वेकिंसी आई थी काजले साहयक की सरसिछा अभ्यान और मैं उसमें भी प्यस्टी के तैयारी कर रहा था मम्मी से चिका थी, उनको पता था सिचावी बागे में एक वेकेंसी आया है और कोई भी गार्जियन होते हैं, जब आप असना तक कर जाते हैं, तो गार्जियन की इच्छा होते हैं, जल्दी से इसको नोकरी में लिजाएं, तो उन्होंने फॉर्म जवडस्ती भड़ दिया, इससे नोकरी कर नहीं करने हैं, नहीं बहुत सारा हुआ, जार भाटकार, मार पीट, तो अंति में हम फॉर्म भड़ दिये, और हम जमा भी नहीं करनेगा हैं, अभुद जमा करने गई, उसके परिछा का ऐल आ गया, बुलामा आगया, 인्टर्व्यू हमारा परिच्छा हुआ फिर इंटर्व्यू हुआ फिर प्रैक्टिकल हुआ मतलब इसको अभी भी हम BPSD काते हैं व्यगुसरा एपब्लिक सर्विस कमिशनी संदी पॉंड्री उसमें हमारे जिला पाधिकारी महोते होते थे इतना हर्ट टफ एक्जाम था हमों का बहुत अच्छा रहा और संद्जोंग देखे कि हमारा सेलेक्शन हो गया तो इनोकरी तो मम्मी की देन है आद मम्मी नहीं है लेकिन अभी भी कोई पूछता है तो मैं तो मैं तो मैं बस मम्मी की बसे नोकरी कर रहा हूँ नहीं तो पता नहीं होता या नहीं होता कोई जानता नहीं है और इधर जब मम्मी की जाने काथ पापा ने फूल सपोर्ट किया मेरा चार भाई या मैं तीन भाई बाहर ही जाते हैं मैं ही यहां रहता हूँ फिल्म बनाने में पैसे तो मेरे पास उतने थे नहीं, पापा ने पहले तो कुछ नहीं किया, वो देख रहे थे कि क्या कर रहा है लड़का, जो भी कर रहा है, काता है फिल्मी बनाएंगे, लिखना पढ़ना तो था ही, मेरा आर्टेकल बगएरा फिल्म बगएरा लिखते ही वो पहले देखे, फिर जब उनको लगा, जब कहानी वो पढ़े, तो जो हमारे टीम की लोग थे, उन्हें पापा को कहानी कहा पढ़ने के लिए, कहानी पापा को इतनी अच्छी लगी, कि सारा गीत वो खुद लिख दिये है, फल्मार वरसिया का जितना गीत है, सब मेरे प सब चारा गीत वो खुद लिखे उसके बाद मुझे सोचना ही नहीं पारा, पैसा की दर्स आ रहा है, कहां जा रहा है, सारा थे पापा का देन था और आज भी पापा उनको बहुत सपोर्ट करते हैं, और जीनके भी गार्जिकन सपोर्ट कर देते हैं, उनका जंदकी बढ़ सर शिक्षाइब वाग में हैं आप एक सरकारी नौकर हैं करमचारी हैं और कभी हैं और हमेशा कहीं न कहीं दोनों के बीच ठक्राव होता है तो क्या कभी सरकार या बड़े पदादिकारी से आपका ठक्राव हुआ है नहीं सपोर्ट मिला है विभाग का भी लोग जाने रहे हैं जो में प्राहिकारी भी आते हैं वो भी करते हैं यार तुम यहां भी हो वहां भी हो क्या क्या करते हो तुम चायर आते हो प्रसलित रहते हो तो सपोर्ट विभाग का भी है साहित लाइन में जब मुझे आप सकता हो मैं चुटी ले लेता हूँ और चुटी मुझे आराम से मिल जाता है सारे पदारे के जो पहले के प्राहिकारी थे उन लोग भी पुरा सपोर्ट करते थे आज भी प्राहिकारी आए हैं उनका ही फुल सपोर्ट में सर केवी इस्टुडियो के लिए आप क्या सुबकामना देना चाहेंगे केवी इस्टुडियो के लिए मैं यही काना चाहूंगा कि भविस में कभी सम्मेलन अगर आयोजीत हो सके तो उसको किया जाए और चार पंक्तियां पुना मैं के भी श्टुडियो के रखता हूँ सुब कामना संदेश देता हूँ अंतिम में कि उमीदों और होसलों को बस यूँ ही ताज देना बन मुरली की तान तुम यूँ ही संगीत साज देना बे नाम होकर ही गुमनाम रह जाते हैं जो कुछ परिंदे उन गुमनाम परिंदों को तुम अपनी परवाज देना यही मेरा संदेश है के वी सर आपके वी श्टीडियो में आए हम आपका भार वैक्त करते हैं और आगे भी सफल जीवन की कामनाएं करते हैं बहुत बहुत धनवाद सब्सक्राइब बहुत बहुत धनवाद सब्सक्राइब